हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Tanvi ki rasoi में। तो कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ एकदम बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। तो आज बनने वाला है आलू और बेसन की टिक्कियाँ, बहुत ही आसानी से, बहुत ही टेस्टी। बच्चे हों या बड़े हों, सभी को ये बहुत ही पसंद आते हैं। आप चटनी के साथ, सॉस के साथ, फ्राई की हुई मिर्च के साथ, किसी के साथ इसे खा सकते हो। तो इसके लिए मैंने ले लिया है आलू। आलू को मैंने धुल लिया, धुलने के बाद इसे डाल दिया कुकर में, साथ में पानी भी डाल दिया और नमक भी डाल दिया। अब इसकी लगाएँगे सीटी। सीटी लगाने के बाद इसे रख देंगे बॉयल होने के लिए। इधर हमारे आलू बॉयल हो रहे हैं, तब से हम इनका बैटर रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने ले लिया है बेसन। बेसन को मैंने पहले ही छान लिया था। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। इन सबको डालने के बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका बैटर रेडी कर लेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है, इकट्ठे सारा पानी नहीं डालना है। अच्छी तरह से फेंटें ताकि इसमें कोई भी गुठली, कोई भी लम्स ना रहे। इसे फेंटने में करीब चार पाँच मिनट लग जाते हैं। अच्छी तरह से इसे फेंटना होता है। आप जितने अच्छे से इसका बैटर रेडी करोगे, इस, जितने अच्छे से इसको फेंटोगे, उतना ही अच्छे आपके टिकिया बनेंगे। तो अभी थोड़ा पानी हमें कम लग रहा है और डालेंगे। बस इसे फेंटेंगे। तो ये देखिए हमारा जो बैटर है रेडी हो गया है इस तरह से। अब हम इसे ढकेंगे, ढक के साइड में रख देंगे। इधर हमारे आलू बॉयल हो चुके हैं। अब हम इनके छिलके उतार लेंगे। आलू जब थोड़ा सा गर्म रहे तभी आप इनके छिलके उतारें तो आसानी से उतर जाते हैं। इसी तरह से हम सारे आलूओं को छील लेंगे, इनके छिलके उतार लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे आलूओं को छील लिया है, इनके छिलके निकाल लिए हैं। और इधर मैंने ले लिया है अदरक और लहसुन छील के इसे कूटेंगे बारीक से।
तो ये देखिए मैंने कूट लिया है अच्छे से, साथ में लिया है हरी धनिया और हरा मिर्च। अब और इधर मैंने गैस पे रख दिया कढ़ाई कढ़ाई में डाल दिया तेल। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा डाल दिया है मैंने, जीरा हमारा चटकने लगा है। अब इसको थोड़ा सा चलाएँगे और अब इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन जो हमने कूट के रखा है। थोड़ा सा भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, चलाएँगे। और अब हम इसमें आलूओं को डाल देंगे। आलू हमने तोड़ लिया है, बिल्कुल मैश नहीं किया है बारीक से। ये देखिए, इसी तरह से तोड़ लिया है। अभी इन्हें भूनते वक्त ये खुद ही टूट जाएँगे। तो ये देखिए, अभी थोड़ी देर हमें इन्हें और भूनना है। भूनते हुए हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो दमालू मसाला, धनिया पाउडर और अमचूर पाउडर। दमालू मसाला, आमचूर पाउडर और धनिया पाउडर। आप चाहो तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो, बस इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं डालना है। इसे अच्छी तरह से चलाते हुए भून लें। और अब हम इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसे चलाएँगे। तो ये देखिए, रेडी हो गए हमारे टिक्किया के मसाले। अब हम इन्हें अलग प्लेट में निकाल ले रहे हैं। दोस्तों, भूनने से जो है इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, कच्चा कच्चा सा नहीं लगता। और इधर मैंने ले लिया है बेसन, जो मैंने बैटर रेडी किया है। अब हम इसमें डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा ही डालें। इसे मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। नमक और बेकिंग सोडा हम बाद में डाल रहे हैं। एक चम्मच के करीब पानी।
जब आपको इसे फ्राई करना हो तभी आप इसमें नमक डालें और बेकिंग सोडा डाल के थोड़ा सा इसको चलाएँ, इसके बाद बनाएँ। तो ये देखिए, बेकिंग सोडा डालने के बाद इसे बहुत देर तक हमें नहीं फेंटना है। तो अब हम टिक्कियों को बना लेते हैं इस तरह से। इसी तरह से सारी टिक्कियों को बना लेंगे एक ही शेप के। तो ये देखिए, मैंने सारी टिक्कियों को बना लिया है बिल्कुल बढ़िया से। ये देखिए, इस तरह से हमारी सारी टिक्कियाँ बनकर रेडी हैं फ्राई होने के लिए। तो अब हम इसे बेसन में डिप करेंगे। पाँच छः जितना मुझे एक बार में फ्राई करना है उतना मैं डाल ले रही हूँ। तेल हमारा गर्म हो गया है। कढ़ाई मैंने पहले ही चढ़ा दी थी गैस पे। तो ये देखिए मैंने डाल दिया है टिकिया को। ऐसे ही हम सारे टिक्कियों को डाल देंगे। ध्यान रहे इसे तुरंत से नहीं पलटना है, डालने के बाद तुरंत नहीं पलटना है, थोड़ी देर पकने दें, इसके बाद पलटें आप। और अब हम इसे पलटेंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा पक जाए, इसके बाद आप पलटें तो बहुत ही अच्छे से ये नीचे से भी सिक जाते हैं और बहुत ही अच्छे बनते हैं। इसी तरह से इसको पलटते पलटते हुए हमें इसे फ्राई कर लेना है। गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई करना है। तो ये देखिए हमारी सारी टिक्कियाँ जो हैं वो बनकर रेडी हैं, बिल्कुल ब्राउन हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे से फ्राई हुए हैं। इसी तरह से हम दूसरा दूसरा बैच भी इसमें डाल देंगे।
इसी तरह से सारी टिक्कियों को डाल देना है फ्राई होने के लिए। तो ये देखिए मैंने सारी टिक्कियों को डाल दिया है। अभी इसे थोड़ा सा नीचे से पकने देंगे, इसके बाद पलटेंगे। तो ये देखिए मैंने पलट दिया है। ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखिए, देखने में ही बहुत सुंदर लग रहा है। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.